नमस्कार आप सभी को। आज के इस सेशन में हम सीखेंगे टाइम एंड वर्क में मैन, Women, Children वाले सवालों को सॉल्व करने की एक बेहद आसान टेक्निक, जिससे कि मैक्सिमम सवाल आपके सॉल्व हो जाएंगे और जो नहीं भी हो पाते हैं वो आपका जो नॉर्मल ट्रेडिशनल अप्रोच होती है एफिशिएंसी वाली उससे सॉल्व हो जाएंगे, राइट। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं और समझते हैं। सवाल है, four men can complete a work in thirty six days. If a man is twice as efficient as women then in how many days twenty four women can complete a work. एक सिंपल सवाल से हमने शुरुआत की। तो आप ये सोचो, आप यहाँ पर एफिशिएंसी वगैरह निकालोगे, उससे बेटर क्या है, आप ऐसे समझो कि man is twice as efficient as women. एक मैन की एफिशिएंसी एक Women की एफिशिएंसी का डबल है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमें ये दिया गया है फोर मैन काम को कर सकते हैं थर्टी सिक्स डेज में, है ना। कितना टाइम ले रहे हैं, थर्टी सिक्स डेज। और हमें ये बताना है कि ट्वेंटी फोर Women जो है कितना टाइम लेंगी। तो आप ये सोचिए कि ट्वेंटी फोर Women कितने मैन के बराबर हैं। तो हमें दिया है कि एक मैन दो Women के बराबर है, है ना। तो हम कह सकते हैं ट्वेंटी फोर मैन जो हैं या ट्वेंटी फोर Women जो हैं वो किसके बराबर होंगी, ट्वेल्व मैन के बराबर होंगी कि नहीं होंगी, बताइए। तो हम यहाँ पर Women को किस में कन्वर्ट कर लेते हैं, मैन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो two women is equal to one man, so twenty four women is equal to twelve man, right. तो बस हमें ये निकालना है कि ट्वेल्व मैन काम को कितने टाइम में करेंगे। तो आप ये देखो कि अगर नंबर ऑफ पर्सन्स तीन गुना हो गए तो टाइम वन थर्ड लगेगा, तो इसका वन थर्ड किया तो कितना टाइम लगेगा, twelve days. So answer is option B. ये काम दिमाग में भी हो सकता था, यस और नो, बताइए। अगर फोर मैन थर्टी सिक्स डेज लेते हैं तो जितने ज्यादा आप लोग बढ़ाते जाओगे उसी रेशियो में टाइम कम होता जाएगा। तो हमने नंबर ऑफ पर्सन्स तीन गुना कर दिए तो टाइम हो जाएगा वन थर्ड, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक लेवल ऊपर बढ़ाते हैं। Two men and three women together can complete a work in sixteen days. Man is thrice as efficient as women. इसका मतलब यह है कि एक मैन तीन Women के बराबर एफिशिएंट है, मतलब one man is equal to three women. तो हम ये कह सकते हैं कि two men and three women को हम किससे रिप्लेस कर सकते हैं, वन मैन से, यस और नो। तो ये हो गए टू मैन प्लस ये हो गया वन मैन, तो कुल मिलाकर क्या हो गया, थ्री मैन। और ये थ्री मैन काम को कर पा रहे हैं कितने दिन में, सिक्सटीन डेज में। हमसे पूछा क्या है, सिक्स मैन काम को कितने टाइम में करेंगे। तो सिक्स मैन हमने क्या किया, नंबर ऑफ पर्सन डबल किए तो टाइम हाफ हो जाएगा, आंसर हो गया एट। यस यस और नो। मैं फिर से बता रहा हूं, देखो two men plus three women, three women किसके बराबर होंगी, एक मैन की एफिशिएंसी जो है एक Women का तीन गुना है, मतलब एक मैन तीन Women के बराबर है। तो तीन Women को हम एक मैन से रिप्लेस कर सकते हैं। तो two men plus one man यानी टोटल थ्री मैन काम को कर सकते हैं सिक्सटीन डेज में। तो हमें क्या पूछा है, सिक्स मैन काम को कितने टाइम में करेंगे। तो सिक्स मैन के लिए टाइम क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। तो आंसर आएगा इसका none of these, eight days. अगला सवाल देखो, ten men and four women together can complete a work in sixteen days.
Women is 5 times as efficient as men, है ना, एक Women की एफिशिएंसी मैन की 5 गुना है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक Women 5 Men के बराबर काम करती है, है ना। Then in how many days 24 women can complete the work. ठीक है, चलो इस पर तो बाद में आएंगे, पहले इसकी बात करते हैं। तो हमें दिया गया है कि एक Women 5 Men के बराबर है, तो 10 Men किसके बराबर होंगे, 2 Women के बराबर होंगे कि नहीं? यस, बताइए, यस और नो। एक मैन, ठीक है, हमसे यहां पर Women का टाइम पूछा है तो सारी चीजों को Women में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो अगर 5 मैन एक Women के बराबर, तो 10 मैन 2 Women के बराबर, तो 2 Women प्लस 4 Women, यानी कुल मिलाकर कितने हो गए, 6 Women. तो 6 women can complete this work in 16 days. हमसे पूछा है 24 Women, तो 24 Women मतलब हमने क्या कर दिया, इसका 4 गुना कर दिया, तो टाइम हो जाएगा 1/4, एक चौथाई, आंसर हो गया 4 डेज, ऑप्शन ए। यस और नो। एक और सवाल देखते हैं, यहाँ पर मैन Women Children तीनों इन्वॉल्व है, राइट। तो यहाँ पर बोला है कि 4 men 5 women 100 children together can complete a work in 16 days. If a man is 5 times as efficient as women and a woman is 10 times as efficient as child, मतलब हम कह सकते हैं कि एक मैन 5 Women के बराबर है, और भाई एक Women जो है ना वो 10 Children के बराबर है, 10 टाइम्स 10 Children के बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि 5 Women 50 Children के बराबर होंगी, राइट। एक Women 10 Children के बराबर है तो 5 Women 50 Children के बराबर होंगी। तो हमने सबसे पहले ये रिलेशन देखा। अब हमें दिया क्या गया है, देखो 4 मैन, 4 मैन, तो 4 मैन कितने टाइम में काम आ, करेंगे, हम कह सकते हैं टाइम क्या मतलब 4 मैन 5 Women 100 Children का कंबाइंड टाइम हमको दिया गया है, राइट। तो 4 मैन कितने Children के बराबर होंगे आप सोचो, या इनफैक्ट ओके सबको मैन में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो 4 मैन का मतलब 4 मैन, अच्छा 5 Women का मतलब कितना हो गया 1 मैन प्लस 100 Children किसके बराबर हो गए, अगर 50 Children एक मैन के बराबर है तो 100 Children 2 मैन के बराबर हो गए, तो हम कह सकते हैं कि ये हो गया 7 मैन, और ये काम को कर सकते हैं कितने दिन में, 16 डेज में, राइट। 7 मैन काम को कर सकते हैं 16 डेज में, ठीक है। अब हमसे पूछा कि 70 Women कितने टाइम में करेंगी, तो आप ये सोचो ना कि एक मैन 5 Women के बराबर है, यानी 5 Women equals to 1 man, तो 70 Women equals to how many man, तो उसका 14 टाइम्स कर दो, है ना। अगर मैंने इसका 14 टाइम्स कर दिया तो 14 इंटू 5 70 होगा कि नहीं होगा, तो हम कह सकते हैं कि 70 Women equals to 14 men, तो अल्टीमेटली हमसे 14 मैन का टाइम पूछा है, तो अगर 7 मैन का टाइम 16 है तो 14 मैन का टाइम कितना होगा, तो हमने इसको डबल किया तो इसका टाइम हो गया हाफ, 8 डेज। यस और no, so answer is option C. Yes, इस तरीके से हम लॉजिकली सवालों को कर सकते हैं, है ना, मैन को Women में, Women को मैन में, Children को मैन में कन्वर्ट करके, ठीक है।
तो बेस्ड ऑन द डेटा. अब अगर कोई सवाल इस तरीके से डायरेक्टली नहीं हो पाता है, आप मतलब मेंटली, वैसे तो सारे सवाल ऐसे हो सकते हैं, लेकिन कई बार डेटा इस तरीके से दे दिया जाता है कि ये मेथड सपोज उतना ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं है, तो आप अपना जो नॉर्मल मेथड है एफिशिएंसी वाला उसको फॉलो कर सकते हैं। लेकिन जहां जहां ये मेथड फॉलो होता है वहां वहां आप बहुत सारा समय अपना बचा सकते हैं, राइट। तो उम्मीद है कि टेक्निक आपको समझ में आई होगी। अगर टेक्निक समझ में आई है तो ये सवाल आपके लिए होमवर्क है, इसको सॉल्व करें और सभी लोग अपना आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर दें। सेम टेक्निक से सॉल्व कीजिएगा, राइट। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much.